नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के सेशन में। आज के सेशन में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे, minimum support price. Now in Indian Express का आर्टिकल के थ्रू ये इसको मैंने एक्सट्रैक्ट किया, जो कि मुझे लगता है geography optional पेपर टू में Agriculture वाले चैप्टर में आप बहुत सारे यूनिट्स के साथ इसको इंटीग्रेट कर सकते हो। जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर में सीड है, राइट, है ना, इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स में लैंड होल्डिंग से भी इसको इंक्लूड किया जा सकता है, cropping pattern, agriculture productivity, intensity, crop combination, जी हाँ बिल्कुल इंक्लूड किया जा सकता है। चलो ग्रीन रिवॉल्यूशन है ना, ऐसे बहुत सारे बहुत सारे एस्पेक्ट है जिससे हम लोग इसको include, significance of dry farming, जी हाँ इससे भी इंक्लूड किया जा सकता है। तो जब एक आर्टिकल को इतने सारे आर्ट, मतलब मेन मेन स्ट्रीम टॉपिक के साथ इंक्लूड किया जा सकता है तो क्यों ना हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। और गाइस, तो डिस्कशन एक अब ऐसे हम लोग करेंगे ना जिससे आपको फील हो that you know कोई अपना पढ़ा रहा है, राइट। ये काफी ज्यादा मटीरियलिस्टिक चीजें हो जाती है दैट जो स्लाइड्स बना के पढ़ाया जाता है। तो चलो इसमें थोड़ा फीलिंग लेते हैं आपसे। MSP, MSP के पहले तो इसके बारे में जानते हैं that minimum support price कब इंक्लूड किया जाएगा, ये क्या होता है। देखो एक्चुअली में क्या होता है पहले वो डिस्कस कर लेता हूं। एक सोचो किसान है ना, उसने अपना फसल उगाया है ना। अब देखो आप तो जॉब कर रहे हो, आपको तो पता है आपको सैलरी आएगी, राइट। आपके पापा मम्मी कोई तो जॉब कर रहे होंगे नहीं, उनको पता होता है दैट हाँ एक हैंडसम सैलरी आएगी, उससे हम लोग आराम से अपना घर चलाएंगे, ठीक है। बट किसान जो वो फसल पैदा कर रहा है जिससे, जिसको हम लोग पूरा देश खाते हैं, क्या is he sure that you know उसके फसल कभी भी खराब नहीं होंगे? नहीं, राइट। काफी ज्यादा डायलेमा रहता है, राइट। तो इसीलिए सरकार उनको एक हेल्प देती है। सरकार रबी सीजन हो या खरीफ सीजन हो, उससे स्टार्ट होने से पहले सरकार अनाउंस कर देती है दैट देखो भैया इन इन क्रॉप्स में आपको हम MSP देंगे। ऐसे कितने सारे क्रॉप्स हैं? ऐसे है टोटल 23 क्रॉप्स। ना ये देखो ये सब प्रीलिम्स में भी आ सकता है लेकिन कभी भी, है ना। इसलिए मैं ऐसा पढ़ाऊंगा ना दैट आपका मेंस तो नो डाउट कवर हो ही, बट साथ ही साथ प्रीलिम्स सब कुछ लपेटे में आ जाए। तो जैसे जैसे मैं पढ़ाता रहूंगा, है ना, आप सिर्फ नीचे कमेंट सेक्शन में लिखने कर बोलना दैट ये क्या स्ट्रैटेजी आपको अच्छा लग रहा है, दैट जैसे जैसे मैं पढ़ाता रहूंगा तो वैसे मैं बताता रहूंगा दैट हाँ कौन कौन से ऑप्शनल पर्सपेक्टिव में, कौन कौन से मेंस जीएस पर्सपेक्टिव में, कौन कौन से प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव में आपको कैसे कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। आशा करता हूँ बोर नहीं होगे। चलो MSP, MSP अगर देखोगे 1965-66 में यह इन, इन, स्टार्ट किया गया था और सबसे पहले MSP जो दिया गया था ना वो वीट में दिया गया था, ठीक है, पैडी में नहीं दिया गया था। देखो पैडी और वीट में डिफरेंस होता है। आप बहुत सारे बच्चे कमेंट मतलब कुछ कुछ कंफ्यूजन हमारे क्लासेस में पूछे थे that sir paddy क्या होता है, पैडी वहीं पे पड़ता हूँ, वहीं पे राइस पड़ता हूँ। देखो राइस और पैडी कुछ नहीं, सेम ही है, ठीक है, राइस पैडी सेम है, wheat is different thing all together, ठीक है।
वीट जिससे आप आटा, आटा जो बनता है ना दैट इज वीट का बनता है, राइट। और चावल जो खाते हो दैट इज पैडी या फिर राइस जो भी बोल सकते हो, ठीक है। ये छोटा कॉमन सा डिफरेंस, अ, दूर हो गया ना। देखो मैं आशा कर रहा हूँ दैट, क्योंकि मुझे पता है दैट यूट्यूब वाली जनता ज़्यादातर जो है, अ, ये लोग इधर उधर, अ, यू नो हाथ पैर मारती है, तो कहाँ कहाँ कंफ्यूजन आता है वो मुझे पता है, इसलिए मैं पहले से बता देता हूँ आपको, ठीक है। एनीवेज, और भी अगर आपके कुछ कंफ्यूजन है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, सॉल्व किया जाएगा। 1965-66 में अगेन ये स्टार्ट हुआ था, इसका एक हिस्ट्री है, मैं बताता हूँ, पहले आप तो आप अभी ये जान लो, है ना। और इसको वैसे cabinet committee on economic affairs जो होती है ना, वो फाइनल अप्रूव करती है दैट हाँ डिफरेंट फसलों पे MSP कितना होगा। बट अब ऐसा थोड़ा ना cabinet committee on economic affairs direct approve कर लेती है दैट कुछ, कुछ भी बोल देगी, हाँ कुछ भी, नहीं नहीं, इनको फिर रिकमेंड करने के लिए होती है एक बॉडी जिसको कहते हैं CACP, commission for agriculture cost and prices, ठीक है। ये रिकमेंड करती है सरकार को, दैट इज गवर्नमेंट को, दैट कितना MSP होना चाहिए। और फर्दर ये cabinet committee on economic affairs जो है वो फाइनली अप्रूव करती है, ठीक है ना। बट गवर्नमेंट मेनली प्रोक्योर्स ज्यादातर क्या, देखो वैसे तो 23 क्रॉप्स के लिए बोला गया ना, बट सरकार ज्यादातर प्रोक्योर करती है सिर्फ पैडी और वीट को, राइट। क्यों भैया? ये भी इसलिए करती है क्योंकि नेशनल फूड सेफ्टी एक्ट के तहत सरकार को एनएफएसए, एनएफएसए वही है ना यार, नेशनल फूड सिक्योरिटी सेफ्टी में बोल दिया, अरे यार क्या क्या, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत सरकार की कंपल्शंस होती है दैट सरकार गरीबों को सस्ते दामों पे, अ, वीट और पैडी जिससे दे सके, इसलिए सरकारें ये प्रोक्योर करती है। बट बाकी 21 क्रॉप्स का क्या होता है भाई? देखो एक तो हो गया आपका, अ, अ, शुगर केन, ठीक है। शुगर केन के लिए MSP नहीं एफआरपी यूज होता है, ठीक है। आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो एफआरपी का फुल फॉर्म क्या होता है। और बाकी जो रेस्ट होती है ना दैट इज पैडी और वीट तो सरकार ने प्रोक्योर कर ली, सरकार का एक ऑब्जेक्टिव होता है, बट रेस्ट बाकी इससे क्या होगा, बाकी जो है ना, बाकी इसलिए सरकार बाकी टोटल 21 दैट इज अराउंड हाँ 21 क्रॉप्स इन टोटल 23 क्रॉप्स के लिए सरकार इसलिए MSP अनाउंस कर देती है, जिसलिए सरकार एक इंडिकेशन दे ट्रेडर्स को, क्योंकि अल्टीमेटली ये ट्रेडर्स ही होते हैं जो क्या, अ, किसानों से फसल खरीदते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इन ट्रेडर्स को बोला, एक इंडिकेशन दिया जाता है, देखो भाई मैंने ये MSP दे दिया, मैंने अगर, अ, यू नो 60 रुपया किलो बोला है तो आपको भी 60 रुपया किलो में एटलीस्ट लेना है। बट क्या ट्रेडर्स ये सब करते हैं? नहीं, ट्रेडर्स नहीं करते हैं। They do not purchase in MSP.
तब फंसता कौन है? यहाँ पे किसान फंसता है। देखो सरकार तो अपना काम कर दी गई, हाँ भाई डिसाइड कर दी दैट हाँ इतना मिनिमम, इतना ये ये फसल का आपको MSP दे दिया, बट सरकार खरीदती नहीं है। अल्टीमेटली ये ट्रेडर खरीदता है, बट क्या ट्रेडर भी MSP में खरीदता है? नहीं, ट्रेडर उल्टा शोषण करता है, क्योंकि इसके ऊपर भी रेगुलेशन तो सरकार नहीं करती है ना जी। इसीलिए डिमांड क्या हो रहा है that regulate किया जाए, ठीक है। और इनफैक्ट एक डेटा भी बताया जा रहा था दोस्तों, ये डेटा जरूर ध्यान से रखिएगा, ये पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है आपके मेंस जीएस के आंसर्स में बहुत ही काम दे सकता है, आपके, अ, एसे में बहुत ही काम दे सकता है। और नो डाउट यार इस टाइप के अगर, अ, you know data, raw data अगर प्रोड्यूस करोगे अपने आंसर्स में ऑप्शनल के भी, वो भी बहुत लाभदायक होता है। सिर्फ और सिर्फ 6% फार्मर को ही बेनिफिट होता है MSP का, ध्यान रखना, मात्र 6% फार्मर्स को बेनिफिट होता है। और 94% फार्मर्स को क्या होता है, वो लोग अपना बेच ही नहीं पाते यार, है ना। और डिफरेंट रीजंस होता है। से फॉर एग्जांपल MSP के लिए ही आप बेचने गए, ठीक है, अब किसान अपने घर से MSP का केंद्र में जाएगा ना जी, सोचो यहाँ पे MSP बिक्री हो रहा है, ठीक है, अब यहाँ पर भी इसको लाइन लगाना पड़ता है, सोचो 2 दिन यहीं पर रहना पड़ रहा है, तो 2 दिन यहाँ पे जो रहेगा तो खाएगा पिएगा सब कुछ करेगा ना, उसी में किसान का 500 रुपया खर्चा हो जा रहा है। तो किसान सोचेगा चलो भाई यहीं पर बिचौलिया बीच में रहता है तो उसको दे देता है, है ना, और उसको थोड़ा बोलता है चल निगोशिएट कर लेता है, समझ रहे हो बात। तो इसमें भी किसान फंसता है। और वो वही तो बोला जा रहा है ना, मात्र 6% किसानों को ही इसका फायदा मिल रहा है। मतलब समझ, समझ पा रहे हो आप कहां पर दुनिया जा रही है, है ना। इनफैक्ट अभी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों दैट इसका पास्ट कैसा रहा, मतलब ये MSP प्रोग्राम आया तो आया कैसे। देखो ये आया है, ये ऑफशूट है ग्रीन रिवॉल्यूशन का। हमें पता है ग्रीन रिवॉल्यूशन जो है मिड नाइनटीन सिक्सटीज में स्टार्ट हुआ था। और ध्यान दीजिएगा, मैंने जब स्टार्टिंग में ही बोला तो क्या बोला आपको, ये देखो स्टार्टिंग में लिखा हुआ है ना, 1965 से 66 के अंडर MSP आया था फॉर वीट इनिशियली, ठीक है। देख लो ये टाइम पीरियड, ये दिमाग में रखो, लेकिन ये भी कभी <laughs> यूपीएससी अगर दिमाग घूम गया ना, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेंगे, एकदम ट्रिवियल क्वेश्चन that हाँ MSP 1965 से 66 से स्टार्ट हुआ था, वो भी पहला जो क्रॉप था वो राइस था, तो आप कंफ्यूज कर दोगे अरे यार पैडी था या वीट था यार, सिर सिर खुजाओगे, ठीक है। तो इसलिए याद रखो, जो रात को जो आप रोटी खाते हो ना, उस रोटी पर सरकार ने सबसे पहले MSP दिया था, वो भी कब, 1965-66। इसका मतलब क्या, दैट ये ब्रिटिशर्स के समय में MSP था नहीं था। अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया दैट जब इंडिया कॉलोनी था ब्रिटिशर्स का तब से MSP था, तो क्या वो सही होगा? नहीं होगा, ठीक है। देखो इस टाइप से यूपीएससी घुमाता है प्रीलिम्स में, है ना, बट अगेन मेंस का भी आपको ध्यान में रखना चाहता है, इसलिए तो मैं आपको ऐसे पढ़ाऊंगा ना जिससे इंटीग्रेटेड वे में सब कुछ सब तरफ से आप हाथ मार लो, ठीक है, और you know कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एनीवेज, तो क्या बोल रहा था मैं, हाँ, मिड नाइनटीन सिक्सटीज में ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था, है ना, और हम लोगों ने पढ़ा 1965-66 में वीट में इन्होंने MSP लाया था, ठीक है। तो देखो तभी क्या हुआ था ना, क्यों लाया गया था भैया ग्रीन रिवॉल्यूशन? सबसे पहले बात तो देखो क्या था ना, इससे पहले हम लोग जो है सेल्फ इंडिपेंडेंट नहीं थे, हमारे पास बहुत अकाल आती थी बीच बीच में, फेमाइंस आ जाता था इंडिया में, ठीक है। तो उस समय जो है हम लोग यूएस के ऊपर भरोसा रखते थे। अब यूएस एक प्रोग्राम चलाता था इंडिया के साथ, पीएल फोर एट्टी प्रोग्राम, ध्यान रखना इसको, याद कर रख करके रख लो, <laughs> कोई अगर याद रख पाओगे तो। एनीवेज, इसके अंदर क्या था, सीरियल्स, है ना, जो डिफरेंट जो सीरियल्स है, हम लोग पैडी वीट सब कुछ जो है बहुत कुछ मंगाते थे यूनाइटेड स्टेट्स से। अब क्या हो गया दैट उस समय वियतनाम वॉर चल रहा था, ठीक है, तो हमारे को इंडिया का स्टैंड वियतनाम वॉर में और यूएस का स्टैंड बिल्कुल अपोजिट था। तो इनडायरेक्टली यूएसए बोल रही थी दैट देखो भैया हम जो बोल रहे हैं वही स्टैंड लो तुम, नहीं तो हम तुमको ये चावल, अ, वीट जो दे रहे हैं ना, जब दे रहे हैं ना, वो बंद कर देंगे, है ना। तब हमारे पॉलिटिशियंस का दिमाग की स्क्रू ढीला था तब, है ना, उस समय थोड़ा टाइट हुआ। जैसे टाइट हुआ तो उन लोगों ने सोचा नहीं भाई अभी तो यार फ्यूचर में अगर ऐसे हम लोग भरोसा करने लगे तब क्या होगा हमारा, इसीलिए ग्रीन रिवॉल्यूशन लाया गया मिड नाइनटीन सिक्सटीज में, ठीक है। और उसी का अगेन ऑफशूट है हमारा यह MSP, क्लियर है। अच्छा, अभी इस आर्टिकल में क्या मेन जो मुद्दा उठाया गया था वो था फार्मर का डिमांड। वो क्या डिमांड था दैट पहले बात तो सरकार वो बोले जा रहे सरकार को दैट देखो भैया आपने 23 क्रॉप में MSP तो बोल दिया है दैट दोगे, बट आप 23 क्रॉप लेते नहीं हो यार, मैक्सिमम, अ, दो क्रॉप ही सिर्फ डायरेक्टली सरकार प्रोक्योर कर रही है अभी, ठीक है। वो कौन कौन सी, वीट और, अ, राइस और या फिर पैडी, ठीक है। और बाकी जो एक है शुगर कैन, वो शुगर मिल्स के द्वारा लिया जाता है, वो डायरेक्ट सरकार प्रोक्योर नहीं करती, ये सब दिमाग में रखो लेकिन, ठीक है। शुगर केन जो है वो सरकारें डायरेक्ट प्रोक्योर नहीं करती, वो शुगर मिल्स के द्वारा प्रोक्योर किया जाता है, और शुगर मिल्स के द्वारा जो है, अ, किसानों को एफआरपी में दिया जाता है, that is fair and remunerative price. समझ गए बात? चलो ये क्वेश्चन मैंने पूछा था, वैसे मैंने ही आंसर दे दिया, चलो ले। तो ये क्या सवाल होता है दैट अभी, अभी डिमांड ओवरऑल क्या हो रहा है दैट वो एक तो सरकार 23 के 23 क्रॉप्स ले ले, अगर लेगी तो सरकार बोल रही है नहीं भाई हम लोग नहीं ले पाएंगे इतना ज्यादा, ठीक है। और दूसरा ये है that MSP को जो है स्टैट्यूटरी बैकिंग दे दे, मतलब स्टैट्यूटरी बैकिंग क्या होता है, वैसे बैकिंग जिसको कानून के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाता है, लोकसभा राज्यसभा में पास कराया जाएगा ना, अगर पास करा दिया गया तब तो कंपल्शन सरकार के लिए मैंडेटरी हो जाएगा दैट सारा क्रॉप्स जितना में भी MSP दिया है उसको सब कुछ को प्रोक्योर करना पड़ेगा। समझ रहे हो बात? तो ये सब चीजें बेसिकली बोली जा रही है ना। अगर ये डिस्कस कर रहे हैं तो ये भी तो डिस्कस कर ले भैया, जो 23 क्रॉप्स जो बोला गया है उसमें कौन-कौन से क्रॉप्स है। पहले तो देखो इसके चार कैटेगराइजेशंस है दोस्तों, ठीक है। एक है सीरियल्स, एक है पल्सेस, ऑयल सीड्स और कमर्शियल क्रॉप्स, जिसमें सीरियल्स मैक्सिमम, सीरियल्स और ऑयल सीड्स साथ-साथ है, पल्सेस 5 है और कमर्शियल क्रॉप्स 4 है। जो 7 सीरियल्स में कौन-कौन है भैया, देखो पैडी, वीट मतलब चावल और आ, रोटी, ठीक है, मेज भुट्टा है ना, वो जो खाते हो ना पॉपकॉर्न, वही है मेज, बाजरा, ज्वार, रागी, बार्ले, ठीक है, याद रहेगा, नहीं तो इसको कॉपी में लिख लो अपना, ठीक है। सच बता रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे दैट बताओ भैया बाजरा क्या इसमें आता है, तो आप कंफ्यूज इससे ना कर जाओ, इसलिए लिख के रख लो भैया, याद कर लो ना। पल्सेस में क्या है, चना, चना खाता है ना जो घोड़ा खाता है, हम लोग भी तो चना खाते हैं भाई। वैसे ही उड़द, उड़द दाल, अरहर दाल जिसको तूर कहते हैं, मसूर दाल खाते हो ना, मूंग दाल खाते हो ना, है ना, घर में तो यही सब बनता है। तो ये, ये पांच पल्सेस भी जो है इसके अंडर कैटेगराइजेशन में लाया गया। सात ऑयल सीड्स भी है जिसमें रेप सीड मस्टर्ड है, ग्राउंड नट है, सोयाबीन है, सनफ्लावर है, सीसम, सैफ्लावर और नाइगर सीड। देखो नाइजीरिया से वाला सीड, अरे भाई कुछ भी हो <laughs> हमें याद नहीं रखना है, हमें सिर्फ टोटका लगा के याद रखना है। अच्छा चलो नाइजीरिया वाला सीड भी ऑयल सीड्स के अंडर कैटेगराइजेशन में आता है and it is also included in our MSP category. Safflower, sesame, sunflower, rapeseed, mustard, groundnut, soybean, ये सब सब आते हैं, ठीक है। अब चार कमर्शियल क्रॉप्स भी आते हैं, किस क्या क्या है भैया ये? शुगर केन, कोपरा, रॉ जूट और कॉटन। कॉटन भी आता है, ध्यान रखना। और इसीलिए तो, इसीलिए बेसिकली, अ, देखो ये सब प्रोक्योरमेंट भी जो किया जाता है ना, वो क्या फू-, अ, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है, NAFED that is National Agriculture Cooperative Marketing Federation के द्वारा किया जाता है, ऑफ कोर्स, है ना। Next is CCI that is Cotton Corporation of India के द्वारा ये सब प्रोक्योर किया जाता है। और ये सब जो प्रोक्योर जो किया जाता है ना, इसमें भी अराउंड 50% राइस और पैडी ओवरऑल प्रोक्योर किया जाता है, 100% नहीं किया जा सकता है। 40% ऑफ वीट प्रोक्योर किया जाता है, 25% ऑफ कॉटन, ये सब भी 100% बेसिकली नहीं किया जाता है। अच्छा, अब सवाल होता है करना है तो क्या करना है, क्या सरकार स्टैट्यूटरी, अ, प्रोविजन रखेगी या फिर एक दूसरा भी है दैट सरकार, you know, ये 23 के 23, अ, जो क्रॉप्स है जिसके ऊपर MSP या फिर एफआरपी इंक्लूडेड है उसको प्रोक्योर कर लेगी खुद। तो देखो कुछ कुछ वे फॉरवर्ड बताया जा रहा है, वो बोला जा रहा है देखो प्राइवेट से प्राइवेट जो ट्रेडर्स होते हैं ना, क्यों ना इनको फोर्स किया जाए। जैसे, जैसे शुगर मिल्स ले लो, शुगर मिल्स होता है ना, FRP fair and remunerative price देते हैं ना फार्मर्स को चीनी खरीदने के लिए, वह शुगर केन खरीदने के लिए जिससे वो चीनी बनाते हैं, है ना, और उनको मैंडेटरी है, लेना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वहां पे एक लीगल स्टेटस बाउंडेशंस है। वो लीगल स्टेटस किसके अंडर आता है? The sugar cane control order of 1996। बहुत जने तो आप लोगों में से इस 1996 में जन्म भी नहीं लिए होंगे। याद करो आपका उम्र कितना है, सोच से फॉर एग्जांपल किसी का से किसी का 1995 है, ठीक है, तो आप ऐसे याद करो, अरे यार ये जो शुगर जो प्रोक्योर किया जाता है ना एफआरपी के अंडर, ऐसा अगर याद करने का मैं तरीका बता रहा हूं, उसका जो लीगल स्टेटस है वो कुछ तो है sugar control order act, but वो एक्ट जो बना था वो मेरे बर्थडे के एक साल बाद बना था। जिनका बर्थडे है 1998 को, वो बोल वो बोलो अरे मेरे जन्म लेने से दो साल पहले बना था ये वाला एक्ट, ठीक है, मैंने तब से दो साल पहले से you know चीनी के फार्मर्स जो है काफी ज्यादा खुश हो गए होंगे। इस टाइप से कुछ यार स्टोरी बना के याद करो, कसम से बता रहा हूँ, स्टोरी बना के याद करोगे ना, कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड आपका फिट कर जाएगा। अच्छा 1996 है ना, या फिर 1996 में अगर कोई इंसिडेंट आपके साथ हुआ होगा या फिर कुछ ऐसा हुआ होगा, ठीक है, वह उस तरीके से याद करने की कोशिश करो, बहुत ज्यादा मजा आएगा पढ़ने में, ठीक है। एनीवेज, अच्छा सवाल यह भी होता है दैट ठीक है, अभी जो प्रेजेंट डे फार्मर्स का जो इतना स्ट्रेस है, क्या वो सिर्फ और सिर्फ अगर MSP को हम लोग लीगलाइज कर दे या फिर तेईस के तेईस क्रॉप ही अगर सरकार प्रोक्योर कर ले तो क्या खत्म हो जाएगा क्या? अरे देखो ये पता है क्या है दैट आपका अगर सोचो शरीर में कोई प्रॉब्लम हो रहा है ना, डॉक्टर दिखाओ खत्म कर दो, नहीं, हमें कुछ ऐसा टेक्निक अपनाना पड़ेगा जिससे आपके शरीर में कोई बीमारी ना हो। उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको? एक्सरसाइज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा आपको? योगा करना पड़ेगा, करेगा ना। वैसे ही क्यों ना हम Agriculture प्रोडक्टिविटी के ऊपर ध्यान दें। अब देखो Agriculture प्रोडक्टिविटी अगर देखोगे इंडिया का बहुत कम है as compare to the nations like China, like USA. क्यों? क्योंकि वहां पर you know वो लोग फोकस करते हैं किस मतलब अपने किसानों को ज्यादा प्रिविलेज देने को, राइट। बट हमारे किसानों को उतना प्रिविलेज नहीं मिल पाता है। वो लोग you know अब देखोगे वहां पे हाई यील्ड वैरायटीज, उसके बाद uh, बहुत समय genetic modified crops already use करने लग गए वो लोग। चाइना को तो खैर कोई रोक ही नहीं सकता, यूएसए वाले भी, भी आराम से यूज कर रहे हैं। बट इंडिया में कभी यूज करते हैं तो इंडिया के एकदम वही क्या इन्वायरमेंटलिस्ट लोग आ जाते हैं इन्वायरमेंटलिज्म का डंका पीटने, है ना, डमाडम डमाडम दैट नहीं भाई हमारा लोकल जो वैरायटीज है उसको बर्बाद हो जाएगा, ये हो फलाना डिकना ये हो, आ, क्या बोलूँ अब, ठीक है। तो एनीवेज Agriculture प्रोडक्टिविटी को हमें फोकस करना पड़ेगा दैट क्यों ना हम Agriculture प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के ऊपर काम करें, ठीक है। ये सब देखो शॉर्ट टर्म चीज है, अभी शॉर्ट टर्म में कुछ ना कुछ स्टेप तो सरकार को लेना ही पड़ेगा अनडाउटेडली, बट हमें तो लॉन्ग टर्म का सोचना पड़ेगा ना जी। लॉन्ग टर्म में हम Agriculture प्रोडक्टिविटी के ऊपर ध्यान देंगे, राइट। हम कोशिश करेंगे दैट क्यों ना इरिगेशन फैसिलिटीज को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जाए, क्योंकि अभी अगर प्रेजेंट डे इंडिया देखोगे around hardly 50% of the area he irrigated I guess, right. Rest जो है वो ड्राई लैंड Agriculture मतलब रेनफेड के ऊपर डिपेंड करता है। यही से जो सिग्निफिकेंस ऑफ ड्राई फार्मिंग है ना हमारे टॉपिक में, geography optional में है ना आपका, तो देखो significance of dry farming, dry area कौन कौन से हुए बताओ तो, ये राजस्थान वाला एरिया और उसके इर्द गिर्द वाला रीजन जो है ना मैक्सिमम ड्राई फार्मिंग रीजन्स में आता है, राइट, जिसका रेनफॉल जो है वो 75 सेंटीमीटर से कम होता है।
ठीक है। तो ये सब जो है ड्राई लैंड फार्मिंग वाले रीजन में आता है, और वहां पे इरिगेशन क्या ज्यादा है? नहीं, क्योंकि अगर थोड़ा इरिगेशन थोड़ा मोड़ा भी है ना, वो इंदिरा गांधी कैनाल के लिए नॉर्दर्न इंडिया में है, बट बाकी ये लोग middle India, central India, western India, उसका क्या होगा भैया, ठीक है। तो वो वाले रीजन्स में क्यों ना हम इरिगेशन फैसिलिटी के ऊपर काम करें, क्यों ना हम पर ड्रॉप मोर क्रॉप टेक्निक के ऊपर काम करें, क्यों ना हम, अच्छा आप सरकारी, अब अच्छा एक काम करते हैं, चलो सब कुछ मैंने मेहनत नहीं करना है भाई, एक इंटरेक्शन मैनर में करो। देखो ऐसे पढ़ने में तभी मजा आएगा ना जब आप भी उस चीज को समझोगे और उस चीज को समझ के नीचे में आप लिखने की कोशिश करो। आप लोग कर रहे हो ना प्रिपरेशन यूपीएससी का, आप नीचे लिखो दैट, जैसे मैंने पर ड्रॉप मोर क्रॉप एक इनिशिएटिव बोला, राइट, वैसे जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग, ऐसे बहुत सारे you know सरकारी इनिशिएटिव्स है जो क्या लिए जा रहे हैं। आप वैसे इनिशिएटिव्स के नाम नीचे लिखा करो, है ना। <clears throat> आप ही नहीं, आप भी पढ़ोगे, आपके दोस्त भी समझेंगे, और सब लिखो यार, सब लिखो। आप पढ़ो ना आपके दोस्तों ने क्या लिखा है, अगर आपके दोस्तों ने वो चीज़ नहीं लिखा है ना तो वो आप लिख दो, आपके पास अगर कोई अलग सा पॉइंट है तो, है ना। क्यों let's make it a community, let's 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 heart together, एक साथ काम करते हैं, है ना। चलो, फार्मर्स को बहुत समय क्या होता है ना, पता नहीं रहता है दैट कितना फर्टिलाइजर यूज करना पड़ेगा, है ना, किस टाइप का you know technique use करना पड़ेगा। तो क्यों ना एडुकेट किया जाए फार्मर को, क्यों ना उन्हें एम्पावर किया जाए, क्योंकि एडुकेशन से ही एम्पावरमेंट उन्हें मिलेगा, है ना। बार बार अगर आप सिर्फ और सिर्फ you know उन्हें सब्सिडी दे रहे हो, ये दे रहे हो, उससे कुछ नहीं होगा। वो सब शॉर्ट टर्म है रे बाबा, लॉन्ग टर्म सोचना पड़ेगा ना हमें, ठीक है। और भी बहुत सारे आप एक्टिविटीज लिख सकते हो, जैसे Agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर को देखो, यही है ना Agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर ओवरऑल टॉपिक है क्या नहीं आपके, देखो इनिशियल सबसे पहला वाला टॉपिक, ठीक है, उसको क्यों ना बूस्ट किया जाए हर एक सेक्टर में, कि क्यों ना हम लोग एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को ज्यादा से ज्यादा क्रिएट करने की कोशिश करें, क्योंकि देखो अल्टीमेटली अभी अगर देखोगे तीन सेक्टर है, एक है Agriculture सेक्टर, एक है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, एक है सर्विस सेक्टर, ठीक है। Agriculture सेक्टर में जो मैन फोर्स है रिस्पेक्टिवली घटते जा रहा है, बट ओवरऑल अगर परसेंटेज वाइज देखोगे बहुत ज्यादा अभी भी है ना। <coughs> तो हमें, हमारे को मेन काम क्या है, एक तो इसको सुधारना पड़ेगा, है ना, Agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधार के, बट साथ ही साथ ऐसे बहुत सारे Agriculture में लेबरर्स होते हैं जो क्या डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट से जुड़े हुए हैं। डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट बोले तो क्या होता है बताइए तो, जैसे सोचो एक खेत है, ठीक है, एक खेत में एक टन, सॉरी दो टन किसान काम कर रहा है और दो टन की उत्पादन हो रही है, ठीक है। अब इसका भाई है जो क्या कुछ काम नहीं करता, तो बोला चला आओ हम लोग के साथ काम कर लो। तो पहले दो जन काम कर रहा था, अभी ये सामने वाला तीसरा बंदा को भी बुला लिया, तो तीन जन काम कर रहा है, बट तीन जन के साथ साथ तो ये तीन टन होना चाहिए था ना, बट अभी भी ये दो टन ही हो रहा है। तो वो उस टाइप का जो एम्प्लॉयमेंट हुआ, जो ये तीसरा बंदा आके भी कुछ नहीं कर रहा है, है ना, उसको कहते हैं डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। तो वो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट से हटाकर अगर इनको अगर सेकेंडरी या फिर टर्शरी सेक्टर में फ्यूल अप करना पड़ेगा ना हमें, तो हमें मेक श्योर करना पड़ेगा दैट इनके लिए भी कुछ एक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड किया जा सके। वो भी कैसे, सेमी स्किल्ड सेक्टर में प्रोवाइड कीजिए। तो क्यों ना हम लोग अब यू नो रूरल रीजन को, रूरल रीजन में अर्बन एमिनिटीज प्रोवाइड करें, क्यों ना सरकारें अब you know MSMEs को थोड़ा <clears throat> फंड प्रोवाइड करे, जिससे क्या वो अब tier three cities and village regions में ज़्यादा अपने अपने एमएसएमई इंडस्ट्रीज को सेटअप करे, जिससे ये लोग एब्जॉर्ब हो जाए, ठीक है। इस टाइप से दिमाग में लगाओ ना यार, है ना। फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन लिखो तो नीचे कमेंट सेक्शन में, सब मैं की करूंगा क्या, आप ही लिखो। चलो फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, चलो इसका हम लोग कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप, इन लोगों का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चलो कोई कोई बंदा लोग वो सब लिखेगा, पहले जो टास्क दिया, कोई कोई बंदा लोग आप लोग ये सब भी लिखिए, है ना, सबको एक साथ पढ़ते हैं। और डायरेक्ट इनकम सपोर्ट भी तो हम लोग दे सकते हैं। जी हाँ, अभी भी दिया जा रहा है, हर पर साल जो है छह हजार रुपया सरकार को मतलब किसानों को मिल रहा है। बताइए तो कौन से स्कीम के अंडर। चलिए ये भी आपका टास्क हो गया, है ना। और ऐसे ही स्कीम उड़ीसा में भी इंप्लीमेंटेड है, ऐसे ही स्कीम तेलंगाना में भी इंप्लीमेंटेड है। तो उड़ीसा वाला भी कभी लिखिए और तेलंगाना का भी, ठीक है। वो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे चाहिए, अगर नहीं दोगे तो इस टाइप के लेसन्स मैं लाना बंद कर दूंगा। चलो चलो ये आपके लिए दंड है। एनीवेज गाइज, आशा करता हूँ दैट ये स्ट्रैटेजी बहुत मज़ा आया होगा, और अगर कोई भी त्रुटि लगी होगी और, और अगर आपको इस टाइप की चीज़ अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। मैं वादा करता हूँ हर रोज हर रोज इस टाइप के क्लासेस लाऊंगा आपके लिए, ठीक है। Anyways, this was all about the discussion that we had for this very session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय।